Hello and welcome again to Pathfinder. ये जो economy की करंट अफेयर की हमारी सीरीज चल रही है, इसका लेक्चर नंबर फोर है और uh, काफ़ी सारे टॉपिक्स हमने प्रीवियस लेक्चर्स में कवर किए हैं। Let us सी यहाँ पे कौन से टॉपिक्स हमारे पास रहेंगे। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले this is a brief introduction about me. My name is Rahul Bhardwaj. ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जिस पे आपको सेशन के पीडीएफ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल जाती हैं। इसके अलावा Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पे फ्री क्लासेस के लिए मुझे इस लिंक पे आप फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट जो सीरीजेज़ हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज है, क्रैक prelims MCQ series है, वो आप देख सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। Pathfinder को इसी तरह के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके अलावा Unacademy की तरफ से all India prelims mock test conduct किया जा रहा है। ये टेस्ट होगा आपका संडे को सुबह साढ़े नौ से स्टार्ट है, तो डेफिनेटली आपको पहले ही पहुंचना है। अब बिल्कुल prelims के पैटर्न पे है, जिस तरह से जीएस का पेपर है दो घंटे का, फिर सी सेट का दो घंटे का पेपर है, तो ये आप ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मोड्स में दे सकते हैं। और सिक्स सिटीज़ हैं जहाँ पे आपको ये ऑफलाइन वाला जो ऑप्शन है ये अवेलेबल हो जाता है। इस टेस्ट का जो लिंक है ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो यहाँ पे आप इस पर क्लिक करके ये कोड आप यूज़ कर सकते हैं to unlock this free RB live, ये कोड आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा सी एस ई अश्योर जो Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन पे आपको पूरी प्रिपरेशन मिल जाती है, okay, including G S, C SAT, optional, सारे सब्जेक्ट एक जगह मिल जाते हैं। और अगर आप यहाँ पे दो साल या उससे ऊपर का कोई भी सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो अभी आपको यहाँ पे if you are not satisfied with the result you will get one year free extension. और जो फीस है Unacademy प्लस की वो जल्द ही इंक्रीज़ होने वाली है, so you can definitely go ahead and take the subscription for your complete preparation. Start करेंगे। देखिए फर्स्ट टॉपिक है श्रिंकफ्लेशन। आ, ये इन्फ्लेशन से जुड़ा हुआ एक टॉपिक है। इन्फ्लेशन का सिंपल सा मतलब है कि जो जनरल प्राइस लेवल है वो परसिस्टेंटली राइज हो रहा है, कंटिन्यूसली राइज हो रहा है, या सिंपल शब्दों में कहा जाए तो वस्तुएं या सेवाएं जो हैं उनकी कीमतों में वृद्धि हो रही है। तो एक तो हो गया कि कोई भी जो कमोडिटी है उसकी प्राइस आप इंक्रीज़ कर देंगे। जैसे मान लीजिए पहले ये मैगी का पैकेट या बिस्किट का पैकेट दस रुपये का आ रहा था, तो आप अब इसकी कॉस्ट, इनपुट कॉस्ट महंगी हो गई है, लागत बढ़ गई है, तो आप इसको बारह रुपये कर देंगे, फिर पंद्रह रुपये। तो ये इंक्रीज़ जनरल हम देखते हैं। लेकिन यहाँ पे कंपनियाँ क्या करेंगी, क्योंकि कंपनियाँ काफ़ी सारी स्ट्रैटेजी इन्वॉल्व करती हैं कि उनके कस्टमर को रिटेन किया जा सके, तो rather than increasing the price of the product वो क्या करेंगे, पर यूनिट जो प्रोडक्ट कॉस्ट है ना, या फिर पर यूनिट जो वेट के हिसाब से जो कॉस्ट है उसको इंक्रीज़ करेंगे और उस कीमत को स्थिर रखेंगे। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो, पहले एक चिप्स का पैकेट है जिसकी प्राइस एक डॉलर आ रही है, तो इन्होंने उस प्राइस को तो सिमिलर ही रखा, वन डॉलर ही आ रही है, लेकिन यहाँ पे मान लीजिए टू हंड्रेड ग्राम्स आ रहे थे चिप्स, तो उसको इन्होंने वन फिफ्टी ग्राम्स कर दिया। इस तरीके से ये करेंगे, ठीक है ना। तो क्वांटिटी जो है, या तो आप उसका साइज प्रोडक्ट का घटा देंगे, उसके अंदर जो क्वांटिटी है उसे कम कर देंगे, कई जगह पे हम देखते हैं कि क्वालिटी से भी कॉम्प्रोमाइज़ होता है, ठीक है, वो चीज़ भी देखी जाती है। तो ये जो सारे इशूज़ हैं ये श्रिंकफ्लेशन के अंतर्गत आते हैं। सिंपल सा एग्जांपल पार्ले जी का भी आप ले सकते हैं। पार्ले जी जो है पहले किस तरीके से आता था, आज भी पाँच रुपये का ही आता है, लेकिन पहले उसका पैकेट बड़ा होता था, साइज़ बड़ा होता था, अभी छोटा आ रहा है लेकिन आ रहा पाँच रुपये का। तो this is again related to the shrinkflation. Next हमारे पास है नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड। ये एक तरह का, इस तरह का वन नेशन वन कार्ड का कॉन्सेप्ट है जिसे ministry of housing urban affairs के द्वारा लाया गया है। और यहाँ पे कार्ड में क्या होगा, ये कार्ड है जिससे अगर आपको विड्रॉ करना है पैसा तो आप विड्रॉ कर लीजिए। अगर आपको मेट्रो में टोल पे इस कार्ड को चलाना है तो भी आप चला सकते हो, शॉपिंग मॉल में शॉपिंग करनी है तो भी आप इस कार्ड से कर सकते हो। तो इसके मल्टीपल यूजेज हैं कार्ड के। और ये जो ट्रांसपोर्ट कार्ड है इस आइडिया को कंसीव किया है ministry of housing urban affairs के द्वारा, ठीक है, ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। वन नेशन वन कार्ड है और इसके अंदर जो अनेबल मैकेनिज्म है ये है RuPay card mechanism. RuPay card mechanism के अंतर्गत है। रुपे कार्ड मैकेनिज्म को एनपीसीआई यहाँ पे डील करता है, national payments corporation of India. Next एक टर्म न्यूज़ में है, इसका मतलब आपको पता होना चाहिए कनेक्टेड लेंडिंग का क्या मतलब है। कनेक्टेड लेंडिंग को इस तरह से समझते हैं। देखिए अभी आरबीआई के, के अंदर ये पूरा इशू चल रहा था, उनका एक वर्किंग ग्रुप था जिन्होंने कहा था कि जो बिग कॉरपोरेट हाउसेज हैं, बिग जो कॉरपोरेट हाउसेज हैं उनको भी बैंकिंग लाइसेंस दे देना चाहिए। तो फिर इसके ऊपर इशू उठा कि कनेक्टेड लेंडिंग का जो है रिस्क हो सकता है। इसमें क्या होता है, जनरली क्या होता है, जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, जैसे आ, कोई भी हम एक्स वाई जेड कंपनी ले सकते हैं, तो इन कंपनियों को पैसे की ज़रूरत होती है, तो ये पैसा कहाँ से लेते हैं, काफ़ी सारे इन्वेस्टर वगैरह हैं, और बैंक से भी ये पैसा रेज करते हैं। तो इस केस में अगर ये जो बड़ी कॉर्पोरेट कंपनीज़ हैं इनको अगर पैसे की ज़रूरत होगी और यहाँ पे बैंक भी इनका खुद का ही है, तो फिर इनको मतलब कोई इशू नहीं होगा, क्योंकि जनरली क्या होता है बैंक काफ़ी सारी चीज़ें देखता है कि अच्छा आप एलिजिबल हैं नहीं है, है ना, कोई रिस्क तो नहीं है, क्या रिस्क इन्वॉल्व है, उस हिसाब से ये सारी चीज़ें डिसाइड होती है। तो अब बड़ी जो कॉर्पोरेट कंपनीज़ हैं ये क्या करेंगे, डायरेक्टली अपने आप को लोन दे सकते हैं या फिर अपनी जो सब्सिडियरीज़ हैं उनको लोन दे सकते हैं, मतलब ये खुद ही खुद को लोन दे रहे हैं। यहाँ पे लोगों का पैसा भी इन्वॉल्व रहेगा, लोगों का पैसा यहाँ पे जमा होता है, तो लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट के हिसाब से जो कनेक्टेड लेंडिंग है इसका रिस्क यहाँ पे देखा गया, जिसके अंदर क्या होता है कि जो बैंक है वो लोन दे रहे हैं टू हिमसेल्फ, है ना, अपने आप को या उसकी रिलेटेड जो एंटिटीज़ है उसको लोन देंगे, तो जिसकी वजह से एनपीए बढ़ने का रिस्क बढ़ सकता है। क्योंकि मान लीजिए अगर वाकई में वो कंपनी ऐसी है जिसको लोन नहीं मिलना चाहिए बैंकों से, लेकिन अगर उसका खुद ही का बैंक है, वो खुद ही बैंक को ऑन कर रही है, ऑनर है, तो उस केस में उसको कौन मना करेगा। तो ये है कनेक्टेड लेंडिंग रिलेटेड इशू, इसको ध्यान रखिए। नेक्स्ट आते हैं भारत की पहली जो ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट लगाया है वो कहाँ लगा है और किसने लगाया है, ये अगेन फैक्ट बेस हो गया। तो यहाँ पे इंडिया की तरफ से पहला जो ग्रीन हाइड्रोजन का प्लांट लगा है ये लगा है मथुरा के अंदर। ये रिफाइनरी है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन जो कि पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है, इसने मथुरा रिफाइनरी में ग्रीन हाइड्रोजन का प्लांट लगाया है क्योंकि इसकी डिमांड बढ़ रही है। ऑलरेडी आपने देखा होगा एच सी एन जी जो बसेज हैं जिसमें हाइड्रोजन को सी एन जी से कंबाइन करके चलाया जा रहा है, इसकी डिमांड है, तो इसलिए इन्होंने यहाँ पे मथुरा में रिफाइनरी लगाई है। जहाँ तक हाइड्रोजन के प्रोडक्शन की हम बात करें तो वाटर के अंदर जो अगर हम देखते हैं इलेक्ट्रिसिटी को इस तरह से लाया जाता है और हाइड्रोलाइसिस किया जाता है, जिसके आउटपुट बाई प्रोडक्ट के रूप में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन निकल रहा है, तो हाइड्रोजन का प्रोडक्शन हो रहा है। तो अब ये जो इलेक्ट्रिसिटी जहाँ से आ रही है, इलेक्ट्रिसिटी का जो सोर्स है उसके बेसिस पे हम हाइड्रोजन को क्लासीफाई करते हैं। जैसे यहाँ पे हमने वर्ड यूज़ किया ग्रीन हाइड्रोजन, तो ग्रीन हाइड्रोजन में हाइड्रोजन का जो आ, आ, ये जो इलेक्ट्रिसिटी का जो सोर्स है इसके लिए हम रिन्यूएबल एनर्जी को यूज़ करेंगे, सोलर है, विंड है, जो भी है। अगर ये कोल गैसिफिकेशन के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी आ रही है तो उसके लिए हम ब्राउन हाइड्रोजन यूज़ करेंगे। फॉसिल फ्यूल्स यूज़ हो रहे हैं, ठीक है, तो फिर हम ग्रे हाइड्रोजन यूज़ करेंगे। अगर न्यूक्लियर फ्यूल यूज़ हो रहा है, न्यूक्लियर एनर्जी अगर वहाँ पे है, तो उसके लिए पिंक हाइड्रोजन यूज़ करेंगे। तो ये थोड़े वर्ड्स आप ध्यान रखिएगा। बाकी हाइड्रोजन एक साइंस एंड टेक का भी टॉपिक है, उस कॉन्टेक्स्ट में भी इसको अच्छे से पढ़ लेना। हाइड्रोजन एनर्जी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें साइंस एंड टेक के पर्सपेक्टिव से अच्छा है ये फ्यूल पंप को किस तरह से आ, मतलब जो कंबशन इंजन है, व्हीकल्स है, उसमें कैसे ये एनर्जी दे रहा है, किस तरीके से ये करता है, आ, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तो ये इलेक्ट्रोलाइसिस के थ्रू बनाई जा रही है, जिसमें इलेक्ट्रिसिटी आपकी रिन्यूएबल एनर्जी है, इसलिए हमने इसको ग्रीन हाइड्रोजन नाम दिया है। नेक्स्ट हम आते हैं इंडिया का ये है push for this textile. Textile के रिगार्डिंग यहाँ पे चर्चा की जा रही है कि गवर्नमेंट ने uh, जो मित्रा पार्क जो स्कीम है, mega integrated textile region and apparel parks, ये जो है ये मित्रा पार्क जो है इसको ये लास्ट ईयर बजट में भी न्यूज़ में था और वापस से अभी न्यूज़ में रहा है। तो ये जो मित्रा पार्क है क्यों बनाए जा रहे हैं, क्या इनका ऑब्जेक्टिव है, थोड़ा ध्यान रखना है। गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट चाहती है कि टेक्सटाइल जैसा लेबर इंटेंसिव सेक्टर जहाँ पे ज़्यादा लेबर की रिक्वायरमेंट होती है उसके अंदर हम इंटरनेशनल लेवल पे कॉम्पीट करें, ठीक है, अपनी कॉम्पिटिटिवनेस को इंक्रीज़ करें, इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएँ। और इसी पर्पज़ के साथ हमने ये जो मित्रा पार्क्स हैं इनको एस्टेब्लिश गवर्नमेंट कर रही है, जिसमें वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर रहेगा, एफिशिएंसी बढ़ाई जाएगी, कॉस्ट कम की जाएगी, इन्वेस्टमेंट लाया जाएगा। इस उद्देश्य से मित्रा पार्क को लाया जा रहा है। सेवन टेक्सटाइल पार्क्स बनाए जाएंगे अगले तीन साल के अंदर। तो ये मित्रा पार्क, और ये ध्यान रखिए थोड़ा सा। एक और एक्सपोर्ट से रिलेटेड है और ये है चैंपियन सर्विस सेक्टर स्कीम। देखिए एक्सपोर्ट्स जो हैं पिछले फाइनेंशियल ईयर में पूरा चर्चा में रहे, क्योंकि हमने देखा एक्सपोर्ट्स में जो इंडिया के टारगेट थे, इंडिया ने बहुत ही अच्छा आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस रहा है। अगर हम गुड्स का एक्सपोर्ट देखें तो इंडिया का टारगेट था फोर हंड्रेड बिलियन डॉलर का, और इंडिया ने लास्ट फाइनेंशियल ईयर में लगभग four nineteen four one nine four hundred nineteen billion, चार सौ उन्नीस डॉलर का यहाँ पे टारगेट अचीव किया है। इसी तरह से सर्विसेज जो एक्सपोर्ट है उसमें लगभग ढाई सौ बिलियन का टारगेट था जिसको इंडिया ने अचीव किया है। तो ये ऑलरेडी टारगेट ही अपने आप में एम्बिशियस थे, लेकिन इतने एम्बिशियस टारगेट को अचीव करना वो बहुत अच्छा रहा इंडिया के लिए। और इंडिया यहाँ पे चाहता है कि सर्विसेज का जो एक्सपोर्ट है इसको हम बहुत तेज़ी से बढ़ाएं, वन ट्रिलियन तक इसको लेके जाएँ, ठीक है, वन ट्रिलियन तक इसको लेके यहाँ पे जाएँ। और इसी उद्देश्य से चैंपियन सर्विस सेक्टर स्कीम चल रही है। इसमें क्या ध्यान रखना है, एक तो ये चैंपियन सर्विस सेक्टर स्कीम में कौन कौन से सेक्टर्स इन्वॉल्व हैं, कितने सेक्टर्स इन्वॉल्व हैं, twelve number of sectors are there, और इनके नाम थोड़े से ध्यान रख लीजिएगा, फैक्चुअल है but still you should definitely know the names here. तो आईटी, uh, अगर आप देखोगे आईटी सेक्टर या जो कम्युनिकेशन uh, ये है, कम्युनिकेशन हो गया, आईटी सेक्टर हो गया, ये तो इंडिया के मेजर सर्विस प्रोडक्ट्स में है। लेकिन इंडिया चाहता है जो और प्रोडक्ट्स हैं जैसे एजुकेशन है, अकाउंटिंग फाइनेंस है, ठीक है, हेल्थ वेलनेस है, ट्रांसपोर्ट लॉजिस्टिक, ये सारे सेक्टर में भी हम अच्छा कर सकते हैं, पोटेंशियल है। और इस पोटेंशियल को यूटिलाइज़ करते हुए क्यों ना हम हमारा ओवरऑल एक्सपोर्ट इंक्रीज़ करें, क्योंकि एक्सपोर्ट देखिए इंडिया का इंक्रीज़ होता है तो वो एक तरह से इनकम हो रही है, फॉरेन करेंसी इंडिया में आ रही है, इंडिया का जो फॉरेक्स है उसको फ़ायदा हो रहा है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। फॉरेक्स का इंपॉर्टेंस आप सभी जानते हैं, अभी जिस तरह का क्राइसिस श्रीलंका या पाकिस्तान में चल रहा है वो आप देख सकते हैं। यही सेक्टर्स के नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं, गवर्नमेंट ने बारह सेक्टर्स को आइडेंटिफाई किया है जिनके नाम यहाँ पे लिखे हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास बेंगलुरु को अगेन मोस्ट लिवेबल सिटी जो है इस का अवार्ड ये मिला है, यहाँ पे एडजस्ट किया गया है, मोस्ट लिवेबल सबसे अच्छी रहने लायक जो सिटी है। दिल्ली जो है थर्टींथ स्पॉट पे आ गई है। तो किस तरीके से ये कौन से इंडेक्स हैं जिससे ये पता लगा रहे हैं, ये है गवर्नमेंट का ease of living index, ease of living index. Ease of doing business तो आपने सुना होगा जो कि वर्ल्ड बैंक द्वारा रिलीज किया जाता था, अभी इसको पोस्टपोन कर दिया गया है, सस्पेंड किया गया है। और ईज ऑफ लिविंग जो इंडेक्स है ये कौन रिलीज कर रहा है, ठीक है, जिसके बेसिस पे आप ये बता रहे हो कि कौन सी सिटी लिवेबल है तो कितना लिवेबल है नहीं है। ये है ministry of housing and urban affairs. ये जो इंडेक्स रिलीज किए जा रहे हैं ये ministry of housing and urban affairs की तरफ से हैं। ईज़ ऑफ लिविंग इंडेक्स के अंदर ये थर्टीन कैटेगरीज हैं, वही बेसिक नीड्स हैं जिसके हिसाब से आप ये कर रहे हो, ठीक है ना, कि वहाँ पे ग्रीन स्पेस कैसा है, transportation facility, sanitation facility, housing, education, health care, इसके बेसिस पे थर्टीन कैटेगरीज के बेसिस पे आपने सिटीज़ को रैंक किया हुआ है। बेंगलुरु फर्स्ट है, पुणे सेकंड है और थर्ड नंबर पे हम यहाँ पे देखते हैं अहमदाबाद है, फिर चेन्नई और इस तरह से आता है। टॉप थ्री आप ध्यान रख सकते हो। और इसी तरह से एक और इंडेक्स यहाँ पे रिलीज किया जाता है ministry of housing urban affair के द्वारा, ये है म्युनिसिपल परफॉर्मेंस इंडेक्स, जो क्या करेगा, जो अर्बन लोकल बॉडीज़ है इनको यहाँ पे रैंक कर रहा है, ठीक है, इनकी परफॉर्मेंस के बेसिस पे इनको रैंक कर रहा है। तो ये भी अर्बन एरिया से रिलेटेड है, दोनों में ध्यान रखिए। Specially ease of living index को आपको अच्छे से देखना है, इसके इंडिकेटर्स को भी देख लीजिएगा।
नेक्स्ट आते हैं light house project. This is again one of the initiative of the housing and urban affair ministry, जिसमें क्या हो रहा है, देखिए कोई भी जो घर बन रहा है उसके कार्बन फुटप्रिंट काफ़ी ज़्यादा होते हैं। जैसे वहाँ पे अगर सीमेंट यूज़ हो रहा है, ठीक है, कंक्रीट यूज़ हो रहा है, तो एनवायरनमेंट को कितना नुकसान हो रहा है, कितना वहाँ पे एमिशन हो रहा है, ये सब चीज़ें। तो गवर्नमेंट चाहती है कि यहाँ पे एक तो हमारी जो हाउसिंग नीड्स हैं वो भी पूरी हो जाएँ, लोगों को घर आसानी से मिल जाए। इसके लिए प्रधानमंत्री आवास योजना चल रही है और इसका जो अर्बन कंपोनेंट है उसी के अंतर्गत ये लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स बनाए जा रहे हैं, जिसमें गवर्नमेंट कह रही है within one year including clearance etcetera, एक साल में आपका घर बन के ये तैयार होना चाहिए। इसमें हम ऐसे मटीरियल, ऐसी टेक्नोलॉजी यूज़ करेंगे जो कार्बन इंटेंसिव ना हो, जिसके कार्बन फुटप्रिंट कम हो। जैसे कि ऐसे घर बनाए जाएंगे जो गर्मियों में ठंडे रहें, सर्दियों में गर्म रहें, जिससे एनर्जी की डिमांड जो है कम रहे, ये सब चीज़। तो ये लाइट हाउस प्रोजेक्ट के अंतर्गत है, इसको ध्यान रखिएगा। इंडिया के अंदर अगर हम देखें तो ये बेसिकली सिक्स सिटीज़ हैं जिनको अभी फोकस किया जा रहा है लाइट हाउस प्रोजेक्ट्स के अंतर्गत। लखनऊ, इंदौर, राजकोट, चेन्नई, रांची और अगरतला, ये छः सिटीज़ हैं जिन पे अभी फोकस है लाइट हाउस प्रोजेक्ट का। अगेन ये याद रखिएगा कि लाइट हाउस प्रोजेक्ट जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग और अर्बन अफेयर के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट है आरबीआई जो है डिजिटल रुपया इंट्रोड्यूस कर रहा है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन बनेंगे वो बनेगा कि ये डिजिटल रुपया, how this digital रुपया is different from crypto currency, और कैसे वर्चुअल करेंसी, इनमें क्या डिफरेंस होता है, रुपया इसको कैसे वर्क करेगा, ये सब चीज़ें है ना। तो यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी का एक बहुत अच्छा एग्जांपल है, बिटकॉइन लेके हम इसको देखेंगे। पहले बिटकॉइन को समझते हैं फिर हम आएंगे। देखिए डिजिटल रुपया, बिटकॉइन, क्रिप्टो करेंसी, ये सब क्या है, ये वर्चुअल या डिजिटल, ये डिजिटल करेंसी ही है। क्रिप्टो करेंसी भी एक डिजिटल करेंसी है, डिजिटल रुपया आएगा वो भी डिजिटल करेंसी है। डिजिटल करेंसी का क्या मतलब है कि इनका फिजिकल वो एग्जिस्टेंस नहीं है, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ये एग्जिस्ट करेंगी, है ना, कंप्यूटर वगैरह वहाँ पे, तो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ये एग्जिस्ट कर रही हैं, ये इनमें कॉमन थिंक है। लेकिन अब इनमें कुछ डिफरेंसेस भी हैं। डिफरेंसेस के अंदर अगर हम आएंगे तो जो क्रिप्टो करेंसीज है ये पूरी तरह से क्या है, अनरेगुलेटेड है, ठीक है, कोई यहाँ पे सेंट्रल रेगुलेटिंग अथॉरिटी नहीं है। जैसे आ, हम देख रहे हैं डिजिटल रुपया आएगा, डिजिटल जो रुपये आएगा उसके अंदर सेंट्रल जो रेगुलेटरी अथॉरिटी आरबीआई होगी। तो इसलिए जो डिजिटल रुपया इस तरह की करेंसी इनको हम कहते हैं central bank digital currency, central bank digital currency. जबकि क्रिप्टो करेंसी के केस में ऐसा कोई रेगुलेशन नहीं है, कोई एक इंस्टीट्यूशन इसको नहीं बना रहा, हर देश में हर जगह पे अलग अलग लोग, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस इसको बना रहे हैं क्रिप्टो करेंसी को। क्रिप्टो करेंसी का एग्जांपल बिटकॉइन है जिसे 2009 में लाया गया। ये सबसे लार्जेस्ट वर्ल्ड की क्रिप्टो करेंसी है मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से, और डिसेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी के द्वारा हो रही है, मतलब कोई एक देश, कोई एक संस्था इसको रेगुलेट नहीं कर रही है।
और बिटकॉइन के अंदर क्या होता है, बिटकॉइन माइनिंग होती है। जैसे ये क्रिप्टो करेंसी है तो इसके अंदर क्या होंगी, पजल्स वगैरह होती हैं, कुछ प्रोग्राम्स होते हैं जो कंप्यूटर पे चलते रहते हैं। सीरीज ऑफ कंप्यूटर्स है जिस पे प्रोग्राम वगैरह चल रहे हैं, पजल्स चल रही हैं। इसके रिवार्ड के रूप में आपको बिटकॉइंस दिए जाते हैं, बिटकॉइन जनरेट होते हैं। तो इसे, इस प्रोसेस को हम कहते हैं बिटकॉइन माइनिंग। अब ये बिटकॉइंस आपके बन के तैयार हो गए। अब किसी में लेन देन होगा बिटकॉइन के अंदर तो उसको रिकॉर्ड कहाँ करेंगे? जैसे आप अगर बैंक में जाते हैं तो कोई भी जो चीज़ होती है, लेन देन होते हैं, वो पासबुक में यहाँ पे मेंशन होता है, है ना। पासबुक में उसकी एंट्री हो गई आपके और बैंक के बीच में जो लेन देन है। तो यहाँ पे बिटकॉइन के अंदर अगर कोई भी ट्रांजैक्शन हो रहा है दो एंटिटीज़ के बीच में, तो उसको कहाँ पे रिकॉर्ड किया जाएगा, तो उसके अंदर रोल आता है ब्लॉकचेन का। तो दो एंटिटीज़ के बीच में ट्रांजैक्शन हुआ, उसको ब्लॉक्स के अंदर, ये जो ब्लॉक होते हैं इनके अंदर इंफॉर्मेशन के रूप में सेव किया जाता है। जब इस ब्लॉक में जितनी इन्फॉर्मेशन आनी थी वो आ गई, तो ये जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग ब्लॉक्स हैं उनके साथ जाके अटैच हो जाता है। तो इस तरह से ये ब्लॉक्स की क्या चेन बन जाती है। और ये जो एंट्रीज़ है, यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है वो इस सिस्टम में सभी को एक्सेसिबल है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा क्या है, ट्रांसपेरेंट है, ट्रांसपेरेंट है। अब इसको मैनिपुलेट करना भी डिफिकल्ट है क्योंकि ये पूरी ब्लॉक्स की चेन बनी हुई है, तो ऑलमोस्ट अभी तो इसको इम्पॉसिबल माना जाता है कि इसके अंदर कोई भी मैनिपुलेशन किए जा सकता है, इसको किसी भी तरह से करप्ट किया जा सकता है। तो इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा सिक्योर भी हो जाता है और ट्रांसपेरेंट भी हो जाता है। तो ये जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है इसको ये यूज़ कर रहे हैं इस तरीके से, फाइन है। तो ये थोड़ा ध्यान रखिएगा क्रिप्टो करेंसी के अंदर और जो सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, जो डिजिटल रुपया आएगा उसके अंदर क्या डिफरेंस है, कैसे ये वर्क करेंगे। अब हम आगे यहाँ पे मूव करते हैं और ये है e rupee. How this e rupee is different from the digital rupee. वो डिजिटल रूपी क्या है, वो डिजिटल जो रुपया है वो बिल्कुल हमारे लिए जो करेंसी है, जैसे कैश में होता है अभी हमारे पास में जो कॉइन है, नॉट है हाथ में, तो वो तो फिजिकल फॉर्म में है, तो ये डिजिटल फॉर्म में रहेगा डिजिटल रूपी, है ना। इससे आप जो भी है पेमेंट वगैरह वो सब वैसा कर सकते हो, बिल्कुल वैसा ही काम करेगा। और इसमें डायरेक्ट होगा, रियल टाइम ट्रांजैक्शंस रहेंगे, कोई जो ट्रांजैक्शन चार्जेस वगैरह हैं ऐसा कुछ इन्वॉल्व नहीं है, क्योंकि बैंक टू बैंक वो नहीं है। क्लियर। अब हम आते हैं ई रूपी पे। ई रूपी क्या है, ये एक तरह का प्रीपेड वाउचर है ई रूपी ये जो है। तो इसको समझने के लिए ऐसा करते हैं, मान लीजिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट को यहाँ पे कहना चाहती है कि सभी लोग वैक्सीन लगवाएं, है ना। तो गवर्नमेंट यहाँ पे चाहती है वैक्सीन लगवाएं और वैक्सीन सभी लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, तो गवर्नमेंट ने वैक्सीन लगवाने के लिए उनके अकाउंट्स के अंदर, खातों में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के थ्रू पैसा ट्रांसफ़र कर दिया। गवर्नमेंट ने पैसा ट्रांसफ़र किया ताकि वैक्सीन लगाया जा सके, लेकिन वहाँ पे लोग जो है उसका कई लोगों ने वैक्सीन लगवाई, कईयों ने कुछ और उस पैसे से काम कर लिया। तो यहाँ पे क्या हो गया, डाइवर्जन हो गया। गवर्नमेंट चाहती है डाइवर्जन ना हो, इसलिए अब डायरेक्ट पैसे में अकाउंट में पैसा डालने की बजाय गवर्नमेंट क्या करेगी, ई वाउचर, ई रूपी जो वाउचर है ये इशू किया जाएगा। ये क्या होगा, एक तरह का क्यूआर कोड होगा, या फिर आपके पास फीचर फ़ोन, बटन वाला फ़ोन है तो उसके अंदर नंबर अल्फा न्यूमेरिक या मैसेज टाइप होगा, नंबर होगा।
अब ये क्या होगा, नेम स्पेसिफिक होगा। जैसे मान लीजिए किसी भी ए पर ए पर्सन को ये दिया गया है नेम स्पेसिफिक, तो ये जो ए व्यक्ति है यही इसका फ़ायदा ले सकता है। दूसरा, ये सर्विस स्पेसिफिक भी होगा। जैसे यहाँ पे आपने कहा वैक्सीन के लिए, तो केवल और केवल वैक्सीन के लिए ही इसका फ़ायदा लिया जा सकता है। अब आपको कहा जाएगा ये एक्स वाई जेड सेंटर्स हैं, आप यहाँ पे जाइए वैक्सीन लगवाइए, और वैक्सीन लगवाने के अंदर आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, आप ये केवल ये दिखा देना, ई वाउचर दिखा देना, ये जो ई रूपी वाउचर है ये दिखा देना, आपको वहाँ पे पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। तो पहले गवर्नमेंट पैसा ट्रांसफ़र कर रही थी, फिर वो पैसा जो है जो बेनिफिशियरी है वो वहाँ पे दे के सर्विस ले रहा था। अब गवर्नमेंट ने क्या किया, उस पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, प्रीपेड कर दिया, ये वाउचर है, आप इस वाउचर को दिखाइए। ए जो है उसी के लिए रहेगा क्योंकि उसके मोबाइल नंबर उससे बेनिफिशियरी आपने लिया है और उसी सर्विस के लिए उसका यूज़ होगा। तो इससे डाइवर्जन रुक गया है। तो ये जो ई रूपी वाउचर है कैसे काम कर रहा है ये मैंने आपको बता दिया। और ये जो पूरा ई रूपी वाउचर है इसको डेवलप किया गया एन पी सी आई प्लेटफॉर्म के द्वारा, National Payments Corporation of India. N P C I वही ये कॉरपोरेशन है जो कि यू पी आई को चलाती है, भीम ऐप जिसने बनाया है, रुपए पेमेंट सिस्टम जो है उसको ये प्रोसेस कर रही है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। किस तरीके से इशू किया जाएगा ये हमने बात कर ली है। एनपीसीआई ने अपने इसको यूपीआई प्लेटफॉर्म पे ही डेवलप किया है। एनपीसीआई काफ़ी न्यूज़ में रहा है ऑलरेडी, यूपीएससी ने पहले भी क्वेश्चन पूछे हैं, आगे भी पूछे जा सकते हैं, इसको थोड़ा ध्यान रखिए। एनपीसीआई जो है आ, ये ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रिटेल पेमेंट और सेटलमेंट सिस्टम को देख रही है इंडिया के अंदर, फाइन। और यहाँ पे ये क्या कर रही है, जो भी टेक्नोलॉजी है, नई नई इनोवेशन है, उसके माध्यम से यहाँ पे ये प्रयास कर रही है कि कैसे पेमेंट सिस्टम या इसको और ज़्यादा एफिशिएंट हम बना सकते हैं। दस कोर प्रमोटर बैंक थे शुरू के अंदर, अभी तो और एडिशन हुआ है, लेकिन कोर प्रमोटर बैंक्स यही हैं। और इसके अंदर यूपीआई सिस्टम इसका है जो आप जानते हैं, जिसमें इंस्टेंट रियल टाइम ट्रांसफ़र होता है। कोई भी यूपीआई अनेबल्ड जो ऐप होती है, फ़ोन पे, पेटीएम वगैरह, या इसकी खुद की ऐप है, भीम ऐप है जो कि एनपीसीआई की स्वयं की ऐप है, तो इसमें क्या होगा कि इंस्टेंट मनी ट्रांसफ़र होता है, फाइन। और आपको कोई भी अपना एक यूपीआई आईडी बनाना होता है, जनरली मोबाइल नंबर वगैरह होता है, और फिर आप अपना केवाईसी करके अपना बैंक अकाउंट इससे लिंक करते हैं और फिर एक यूपीआई पिन आप जनरेट करते हो, जिसके माध्यम से बड़ी आसानी से रियल टाइम में पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है। अब एनपीसीआई के द्वारा और कौन कौन सी जो सर्विसेज हैं, ठीक है ना, वो चलाई जा रही हैं। तो यूपीआई के अलावा अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आईएमपीएस इमीडिएट पेमेंट सर्विस, ये भी यही चलाता है। आधार अनेबल पेमेंट सिस्टम भी चलाया जाता है, भारत बिल पेमेंट सिस्टम और रुपए कार्ड जो है ये भी इसी के द्वारा चलाया जा रहा है। आ, कैसे वर्क करता है तो हम देख ही चुके हैं। नेक्स्ट हम आते हैं मर्चेंट डिस्काउंट रेट क्या होती है, ये पूछा जा सकता है, तो बस इसमें ध्यान रखिए। आ, कई बार क्या होता है, आप जो कार्ड वगैरह यूज़ कर रहे हो या यूपीआई के थ्रू, डिजिटल वॉलेट के through, debit card, credit card, इन सब के थ्रू ये जो प्रोसेस कर रहे हो, पेमेंट जो प्रोडक्ट प्रोसेस कर रहे हो, उसके लिए एक फ़ीस चार्ज की जाती है, मर्चेंट्स से चार्ज की जाती है, जिनको वो पेमेंट जा रहा है उनसे वो फ़ीस चार्ज की जाती है, जिसे हम कहते हैं मर्चेंट डिस्काउंट रेट। तो M D R is basically a kind of fee charge to the merchants for processing the payments.
Made through the cards, UPI etcetera. तो इसको लेके ये चर्चा में था। एमडीआर क्या होता है ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आते हैं अगेन, बहुत इंपॉर्टेंट है और इंटरेस्टिंग भी है, नॉन फंजिबल टोकन्स बहुत ज़्यादा ये चर्चा में रहे हैं। नॉन फंजिबल टोकन को जानने से पहले हम इस वर्ड का मतलब समझते हैं, नॉन फंजिबल चीज़ें क्या होती हैं और फंजिबल आइटम्स क्या होते हैं। मान लीजिए आप किसी शॉप पे जाते हैं और वहाँ पे काफ़ी सारी बुक्स रखी हैं, लक्ष्मीकांत की बुक्स रखी हैं ना, सारी नई बुक्स हैं, बिल्कुल फ्रेश बुक्स हैं, और उन सभी का प्राइस अगर आप देखोगे तो पाँच सौ रुपये है, ठीक है। अगर आप ये वाली बुक लेते हो तो भी वही मिलेगा, अगर आपको ये पसंद नहीं आ रही, आपको नहीं मुझे वो बुक दे दो, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है ना। जो दुकानदार है वो आपको कोई सी भी बुक उठा के दे देगा, सारी वही लक्ष्मीकांत के सेम एडिशंस वो हैं। तो ये क्या है, अपनी वैल्यू से डिफाइन हो रहा है कि सबकी जो प्राइस है सेम है इस तरीके से, ठीक है ना। अगर आपने वो अपनी बुक यहाँ पे खरीदी है, उसको अंडरलाइन किया है, उसमें नोट्स बनाए हैं, कुछ टॉपिक्स नहीं है उनको एडिशन किया है, ठीक है, उनको अटैच किया है यहाँ पे और पूरी अंडरलाइन हाईलाइट करके अच्छे से उस बुक को तैयार किया है। अब वो बुक जो है वो दूसरी सारी बुक्स से या पूरे वर्ल्ड में जितनी भी लक्ष्मीकांत की बुक्स हैं या जो भी दूसरी बुक्स हैं उन सबसे ये अलग बन चुकी है। वो क्या हो गई है, यूनिक हो गई है। अब इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, यूनिक हो गई है। तो ये क्या हो गई, नॉन फंजिबल हो गई। इस केस में ये नॉन फंजिबल हो गई है। तो इस तरह से जो नॉन फंजिबल आइटम्स होते हैं उनको हम क्रिप्टो टोकन्स में कन्वर्ट करते हैं, है ना। पहले डिजिटल असेट में कन्वर्ट होगा वो। जैसे एक बहुत सिंपल सा एग्जांपल देते हैं जो अभी न्यूज़ में भी रहा, शोले फिल्म जो है आप सभी ने देखी होगी या सुना होगा। तो शोले फिल्म का पोस्टर था और वो पहला पोस्टर था जिसपे अमिताभ बच्चन ने ऑटोबायोग्राफ अपना ऑटोग्राफ दिया। तो उसको इन्होंने क्या किया, पहले डिजिटल उसमें असेट में कन्वर्ट किया, ठीक है। कोई भी इसमें डिजिटल असेट में कन्वर्ट होने वाली चीज़ एनएफटी बन सकती है। अब चाहे कोई इमेज है, कोई वीडियो है, कोई पेपर की क्लिप है, कोई ट्वीट हो गया, anything could be there, painting है जिसको डिजिटल असेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उसको डिजिटल असेट में कन्वर्ट किया गया, फिर उसको क्रिप्टो टोकन एक तरह से उसका बनाया गया और वो एनएफटी बन गया, नॉन फंजिबल टोकन बन गया। अब इसकी नीलामी की गई, ऑक्शन किया गया और जिसको करोड़ों रुपए या लाखों रुपए जितने में भी ये बिका वो बेचा गया, ठीक है। इस तरह से जैसे जैक डॉर्सी जो हैं ट्विटर के फाउंडर, उनका जो फर्स्ट ट्वीट था वो बिका था 2.9 मिलियन डॉलर्स के अंदर, 2.9 मिलियन डॉलर्स के अंदर, तो 29 लाख डॉलर्स के अंदर ये बिका था उनका ट्वीट के बाद, जिसको एनएफटी में कन्वर्ट कर दिया था। तो एनएफटी ये इस तरीके से वर्क करते हैं। अब इसमें जो भी चीज़ें हैं, चाहे वो आर्ट आइटम्स हो गए, इवन रियल एस्टेट है जिसको टोकनाइज किया जा सकता है ना, उनको इसमें इंक्लूड कर लिया है आपने। और अगेन एनएफटी के ट्रांजैक्शंस वगैरह आप देखोगे तो इसके लिए कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है वही आप देखेंगे तो ब्लॉकचेन यूज़ किया जा रहा है। आ, ये तो हम कर चुके हैं हाइड्रोजन प्लांट, ठीक है। सो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है ना, all these things you should remember. Next हमारे एक और लेक्चर, दो तीन लेक्चर और हम प्लान कर रहे हैं, तो वहाँ पे डेफिनेटली हम बजट को भी एक बार देख लेंगे, बजट इकोनॉमिक सर्वे से कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स हैं वो भी देखेंगे, और इसके अलावा बैड बैंक और ये जो कॉन्सेप्ट है न्यूज़ में और उनको भी लेंगे। तो दिस इज़ ऑल। ये सेशन का पीडीएफ आपको यहाँ पे मिल जाएगा, और इसके अलावा Unacademy से आप जुड़ सकते हैं। Unacademy आपको देता है one point solution for your complete preparation, क्योंकि अभी प्रिपरेशन बड़ी ईजी हो गई है। You do not need to shift in big cities, there is no compulsion to spend lakhs of rupees. बहुत ही नॉमिनल फीस के साथ आपको सारे रिसोर्सेज, जी एस, सी सेट और ऑप्शनल सब्जेक्ट, ये सभी एक ही जगह पे मिल जाते हैं। Subscription लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके दिए गए हैं, जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपको इस तरह से प्लान्स मिलेंगे। अपनी नीड के अकॉर्डिंग आप प्लान चूज़ कीजिए and put the code R B live to get maximum discounts. और यहाँ पे अभी आपकी फ़ीस जो है हाइक का अलर्ट है, तो definitely you can go ahead. Iconic की ये फ़ीस स्ट्रक्चर है। आइकॉनिक में आपको लाइव मेंटरशिप के बेनिफिट मिल रहे हैं, और अगर अभी आप आइकॉनिक ले रहे हैं तो आपको ये साढ़े सात हज़ार की ये बुक्स हैं, प्रैक्टिस बुकलेट्स, जिसमें दस हज़ार एम सी क्यूज़ हैं, ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही हैं। इसके अलावा केवल ऑप्शनल लेते हैं तो ये केवल ऑप्शनल के प्लान हैं, और सब्सक्रिप्शन के साथ आपके सभी एजुकेटर के कोर्सेज फ्री हो जाते हैं। नए बैचेज आपके 25 मई से स्टार्ट हो रहे हैं। जो भी बच्चे 2023 या 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप जा सकते हैं, इन कोर्सेज में एनरोल कर सकते हैं। ऑप्शनल कार्निवल में काफ़ी सारे नए ऑप्शनल्स आपके स्टार्ट हो रहे हैं, और अगर आपका डाउट है तो रियल टाइम डाउट सॉल्विंग के लिए डेडिकेटेड फैकल्टीज़ आपकी लाई गई हैं। ओके, ये आप बेनिफिट भी यहाँ पे ले सकते हैं। एंड ज़ीरो परसेंट ई एम आई के थ्रू भी आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, अगेन अ बेनिफिट here. Price hike का अलर्ट यहाँ पे है, तो डेफिनेटली uh, वो इंक्रीज़ होने से पहले आप ये सारे बेनिफिट ले सकते हैं। Pathfinder करंट अफेयर जो टेस्ट सीरीज है सैटरडे को रहती है, तो ये बेनिफिट भी आप ले सकते हैं। और संडे को कॉम्बैट रहता है, स्कॉलरशिप टेस्ट है जिसमें 60 मिनट में 56 क्वेश्चन होते हैं, जहाँ पे आप काफ़ी सारे प्राइसेस जैसे मैकबुक एयर, आईपैड वगैरह जीत सकते हैं। अपनी प्रिपरेशन को असेस कर सकते हैं। अगेन लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रहता है। Use the code R B live to unlock this free ultra combat. This is all for today. Don't forget to like, share, subscribe. All the best. Have a great day.